चलिए बात करते हैं हम नेक्स्ट साइड इफेक्ट के बाद। अब हम चर्चा करते हैं Secondary effect का। Secondary effect जैसे कि नाम से पता चलता है कि ये प्राइमरी इफेक्ट नहीं है, प्राथमिक इफेक्ट नहीं है, ये प्राइमरी इफेक्ट के कारण होने वाला कोई दूसरा इफेक्ट है। इनडायरेक्ट कॉन्सिक्वेंस कह सकते हैं ये प्राइमरी एक्शन ऑफ ड्रग का। इनडायरेक्ट कॉन्सिक्वेंस क्या है, इसे समझने के लिए एक एग्जांपल लेते हैं। एग्जांपल दिया हुआ है सुपर इन्फेक्शंस, जिसे सुप्रा इन्फेक्शंस के नाम से भी जानते हैं। तो सुप्रा इन्फेक्शंस या सुपर इन्फेक्शंस क्या होता है इसे समझते हैं। एंटी माइक्रोबियल एजेंट जो है उससे सुपर या सुप्रा इन्फेक्शंस होते हैं। अब ये सुपर इन्फेक्शंस क्या है या सुपर इन्फेक्शन क्या है इसे समझिए। हमारे जीआईटी ट्रैक्ट में गुड बैक्टीरिया होते हैं। जैसे हम एंटी बैक्टीरिया को एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स जैसे किसी ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव जैसे एजेंट्स को कंज्यूम करते हैं तो वो बैड बैक्टीरिया के साथ साथ कुछ गुड बैक्टीरिया जो कि हमारे जीआईटी ट्रैक्ट में है, जो हमारे खाने को पचाने में या कहें डाइजेशन में मदद देता है, उसको किल कर देता है, जिस कारण से हमें डायरिया होता है और उसे हम कहते हैं सुपर इन्फेक्शन या सुपर इन्फेक्शन। तो डायरिया होने का कारण था बैक्टीरिया का ना होना। ड्रग ने सिर्फ वहां पे बैक्टीरिया जो कि गुड बैक्टीरिया था उसे सिर्फ किल कर दिया है या डैमेज कर दिया है या उसे आघात पहुंचाया। तो बैक्टीरिया ना होने की कारण से डायरिया हुआ है और एंटी माइक्रोबियल एजेंट जो था उसने सिर्फ ये काम किया कि वो बैक्टीरिया को किल किया। तो ये एंटी माइक्रोबियल से यदि डायरिया होता है तो इसका डायरेक्ट इफेक्ट नहीं है, इनडायरेक्ट इफेक्ट है। इसने बैक्टीरिया को किल किया और बैक्टीरिया ना होने की वजह से फिर डायरिया हुआ। कोई कुछ ड्रग जो होता है डायरेक्ट डायरिया कॉज नहीं करता यहाँ पे, तो ये हम देखेंगे indirect consequence of primary action of the drug. यहाँ हम देखेंगे कि कुछ इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग्स हैं जो कि लेटेंट ट्यूबरक्लोसिस में एक्टिवेशन का काम करते हैं। हम बात करते हैं ट्यूबरक्लोसिस की, तो जब हमारी इम्यूनिटी जैसी सप्रेस हो जाती है थोड़ी सी भी, और सप्रेस होने का कारण था कि हमने किसी इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग्स का इस्तेमाल कर लिया है, तो जैसे ही हमारी इम्यूनिटी सप्रेस हो जाएगी, क्योंकि हमने इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग्स का इस्तेमाल किया है, तो वैसे ही जो ट्यूबरक्लोसिस के जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, मुख्य रूप से एम ट्यूबरकुलाई मायोबैक्टीरियम, तो वो मायोबैक्टीरियम जो है जो लेटेंट है, अभी दबे हुए हैं, वो फिर से एक्टिवेट हो जाएंगे क्योंकि आपकी इम्यूनिटी कम हो गई है और उसे फाइट नहीं कर सकती है, तो फिर से आपको टीबी जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग्स का इस्तेमाल ट्यूबरक्लोसिस के वक्त में नहीं किया जाता है, या कभी भी थोड़ा सा भी टीबी से हमें रिलीफ मिलता है तो उस वक्त भी नहीं करना चाहिए। toxic effect की बात करते हैं। toxic effect जहां बात करेंगे तो वहां overdose की बात आएगी। Overdose मतलब मिनिमम जो नॉर्मल डोज है उससे ज्यादा देने वाला डोज।
Overdose का कारण है, toxic effect का कारण है, ये result of excessive pharmacological action of the drugs के कारण देखा जाता है कि फार्माकोलॉजिकल एक्शन जो है वो ज़्यादा है किसी भी ड्रग्स का। तो एक्सेसिव फार्माकोलॉजिकल एक्शन है, उसी का रिजल्ट है, उसे हम कहते हैं toxic effects. यहाँ हम बात करेंगे इफेक्ट आर प्रेडिक्टेबल और डोज रिलेटेड दोनों होता है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे इफेक्ट जो है वो प्रेडिक्टेबल है और डोज रिलेटेड है। It's very important कि इफेक्ट प्रेडिक्टेबल भी है और डोज रिलेटेड भी है, क्योंकि ये फार्माकोलॉजिकल एक्शन जो उसका नॉन एक्शन है कि ये ड्रग्स इस तरह से फार्माकोलॉजिकल एक्शन देता है, कोई अननोन एक्शन नहीं है, तो उसी एक्शन को थोड़ा बढ़ा के देगा क्योंकि हमने डोज थोड़ा ज़्यादा लिया है। तो ये प्रेडिक्टेबल है और डोज रिलेटेड है। तो toxic effect में ये C N S, C V S, kidney, liver को अफेक्ट कर सकता है, उसे डैमेज कर सकता है यदि हमने overdose लिया। तो हम बात करते हैं यहाँ पे toxicity मुख्य रूप से फंक्शनल अल्टरनेशन कर सकता है या ड्रग इंड्यूस्ड टिश्यू डैमेज हो सकता है। ये दो तरह का है, आपके बॉडी का फंक्शन को अल्टर करेगा। जैसे कि जब बात करें सबसे पहले कि रीनल फेलियर कॉज करता है जेंटामाइसिन। जैसे ही जेंटामाइसिन ने रीनल फेलियर कॉज किया तो रीनल फेलियर होने के कारण बहुत सारे ड्रग्स जो जेनेटिक ड्रग्स जो कि यूरिनरी से बाहर जाते थे वो बाहर नहीं जा पाएंगे, उससे toxicity प्रोड्यूस हो सकती है। जेंटामाइसिन ने रीनल फेलियर किया है और रीनल फेलियर होने का यदि जेंटामाइसिन हमने कंज्यूम किया है या कोई ऐसा ड्रग्स ले रहे हैं जो जो कि यूरिन से बाहर जाता है, वो भी आपके शरीर में एक्युमुलेशन इफेक्ट दिखाएगा, एक्युमुलेट होगा और उसे आपका एडवर्स इफेक्ट प्रोड्यूस होता है, वो toxic effect है। दूसरा है ड्रग इंड्यूस्ड टिश्यू डैमेज। यहाँ पे पैरासीटामोल जैसे कुछ ड्रग्स का एग्जाम्पल दिया गया है। पैरासीटामोल कुछ टॉक्सिक मेटाबोलाइट बनाता है और वो टॉक्सिक मेटाबोलाइट जाकर लीवर को डैमेज करता है। तो पैरासीटामोल ने यहाँ पर फंक्शन को अल्टरेट नहीं किया है, बल्कि ड्रग ने टिश्यू को डैमेज किया है, तो यहाँ पर toxicity इफेक्ट को प्रोड्यूस किया जाएगा। अब बात करते हैं overdose की। Overdose यहाँ पे दो तरीके का होता है, एक होता है absolute overdose, एक होता है relative overdose. हम बात करेंगे यदि absolute overdose में तो यहाँ पे एक्सीडेंटल, होमोसाइडल या सुसाइडल, ये जितने भी overdose है इसे हम कहते हैं absolute overdose. मतलब हमने एक खास कंसंट्रेशन में ड्रग्स को दिया है और वो कंसंट्रेशन जो है वो हमें पता है कितना कंसंट्रेशन में दिया है, बाकी नॉर्मल हमारा फंक्शन जो है बॉडी का बिल्कुल नॉर्मल था। तो जो हमने absolute दिया है उसका कंसंट्रेशन पता है, उसी कंसंट्रेशन के कारण ड्रग्स ने एडवर्स इफेक्ट दिया है। बॉडी का फंक्शन नॉर्मल है। relative की बात की जाए तो मान लो रीनल फेलियर हो गया है और रीनल फेलियर में यूरिन आउटपुट जो है डिक्रीज हो गया, लेकिन उस वक्त भी, भी हमने जेंटामाइसिन के डोज को कम ना किया है, नॉर्मल डोज ही दे रहे हैं। तो दूसरे केस में क्या है कि relative overdose में हमारे बॉडी का फंक्शन जो है थोड़ा सा बिगड़ गया है, रीनल फेलियर हो चुका है और यूरिन से जेंटामाइसिन बाहर नहीं जा पा रहा है। तो यहाँ पे यूजुअली डोज देखेंगे जेंटामाइसिन का इन रीनल फेलियर में, it is a relative overdose. Toxic effect देखेंगे कुछ ड्रग्स का एग्जाम्पल के रूप में देखते हैं, कोमा होता है बार्बिट्यूरेट से, कंप्लीट एवी ब्लॉक हो सकता है डाइगॉक्सिन से, ब्लीडिंग हो सकता है हेपेरिन से, मॉर्फिन जो है वो रेस्पिरेटरी फेलियर कॉज कर सकता है यदि मॉर्फिन को overdose ले लिया गया, क्योंकि ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम में रेस्पिरेटरी सेंटर है उसे भी सप्रेस कर देता है। इमेटिन जो है ये आपके हार्ट में एक्यूमुलेट होता है और कार्डियक डैमेज कॉज कर सकता है। स्ट्रेप्टोमाइसिन से वेस्टिबुलर डैमेज होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट Adverse Effect माना जाता है स्ट्रेप्टोमाइसिन का। बात करते हैं poisoning का। तो poison क्या है? तो poison का यदि डिफिनेशन यदि हम देखें तो वो सब्सटेंस है जो आपकी जिंदगी को इंडेंजर मतलब खतरे में डाल दे, लेकिन कैसे? By affecting several one और मोर वाइटल फंक्शंस। तो वाइटल फंक्शन जो भी आपके बॉडी में, चाहे वो हार्ट का फंक्शन हो, लीवर का हो, जो बहुत जरूरी है, उसके बिना जो है जीवन की कल्पना करना बड़ी मुश्किल काम है। यदि आपके शरीर में हार्ट यदि फेल हो जाए या आपका लीवर फेल हो जाए तो जो भी वाइटल्स फंक्शन है वो फंक्शन यदि डिस्टर्ब हो जाते हैं तो उससे क्या हो सकता है, आपका जीवन खतरे में पड़ सकता है, इंडेंजर हो सकता है। तो poison भी आपके वाइटल या तो एक या एक से ज्यादा कोई भी वाइटल फंक्शन है उसे सीवियरली अफेक्ट करता है, बुरी तरह से क्षतिग्रस्त कर देता है, जिस कारण से आपके जीवन जो है खतरे में पड़ जाते हैं। poisoning की बात करेंगे तो वहां पे बात आती है एंटीडोट्स का। antidote में एंटागोनिस्ट, चिलेटिंग एजेंट्स और स्पेसिफिक antidote, ये तीन तरह का antidote की चर्चा की गई है। एंटागोनिस्ट की यदि हम बात करें तो ड्रग पे रिसेप्टर जो है उसे ब्लॉक करता है, वो है एंटागोनिस्ट। चिलेटिंग एजेंट जो है वो चिलेट फॉर्मेशन करता है और चिलेट बना के poison को जो है वो रोकता है, उसके poison पे जाकर चिलेट बनाता है ताकि poison का इफेक्ट ना हो जाए, poison किसी रिसेप्टर से बाइंड ना करे या अपने इफेक्ट को, या उसका कोई स्पेसिफिक antidote देते हैं ताकि poison के इफेक्ट को काटा जा सके। तो यहाँ पे एंटीडोट्स तीन तरह का डिस्क्राइब किया गया है, जिसमें मुख्य रूप से एंटागोनिस्ट और चिलेटिंग एजेंट ही है। Poison का ट्रीटमेंट मुख्य रूप से किस तरह से किया जा सकता है? सपोज करो कि सबसे पहले कोई poisoning का पेशेंट आता है तो एक जनरल व्यू मान के चले कि जनरली उसे किस तरह से ट्रीट करना है। हालांकि ये भी जो होता है कभी-कभी डिफर भी करता है ड्रग्स बाय ड्रग्स के, तो लेकिन हम जनरल व्यू मान के चलेंगे कि ट्रीटमेंट क्या करेंगे। सबसे पहले हम पेशेंट को एक फ्रेश एयर में लेके आएँगे। Treatment of exposure by the removing the patient to the fresh air. Fresh air में सबसे पहले उसे लेके आएँगे, फिर उसके स्किन और आइज को अच्छे तरीके से धो देंगे ताकि उसके शरीर में जो भी पॉइजनस हो वो बाहर चला जाए। फिर उसे उल्टी कराने का तरीका याद रखिए, उल्टी हर किसी ड्रग्स के साथ परमिसिबल नहीं है, क्योंकि किसी किसी ड्रग्स में एस्पिरेशन के चांसेस बढ़ सकते हैं, लेकिन जनरली हम उल्टी कराते हैं। तो इंडक्शन ऑफ इमेसियसिस में हम लोग सिरप इपिकेक देंगे, but not for comatose patient और किरोसिन poisoning, क्योंकि कोमा वाले पेशेंट उल्टी कर ही नहीं पाएँगे, क्योंकि जैसे ही उल्टी करेंगे तो एस्पिरेशन का चांस ज़्यादा है कोमा वाले पेशेंट में। तो कोमा वाले पेशेंट जो बेहोश है या कोमा में उसे उल्टी नहीं कराएँगे, या यदि किसी ने किरोसिन ले लिया है तो किरोसिन में बात करें तो किरोसिन का जो विस्कोसिटी है या कहें कि सरफेस टेंशन जो होता है वो अल्टर होता है, अलग होता है, इस कारण से एस्पिरेशन के चांस ज़्यादा है। किरोसिन, पेट्रोल जैसे कोई सब्सटेंस भी कंज्यूम कर लिया है तो उसके एस्पिरेशन के चांस ज़्यादा है और इस कारण से इसे भी उल्टी कराने के लिए मना है। तो जिसमें एस्पिरेशन के चांसेस ज़्यादा है या कोमा वाले पेशेंट में जो कोमा में चला गया है, जो उल्टी नहीं कर सकता, इसमें भी एस्पिरेशन के चांस बढ़ जाएँगे, तो सिरप इपिकाकुन्हा का इस्तेमाल वहाँ पे हम नहीं देते हैं। फिर चौथा है गैस्ट्रिक लवाज। तो गैस्ट्रिक लवाज भी करेंगे ताकि जीआईटी ट्रैक में जितने भी ड्रग्स हैं उसे बाहर निकाला जा सके, जो overdose ड्रग है उसे बाहर निकाल दिया जाए पूरा का पूरा। तो हम लोग यहाँ पे गैस्ट्रिक लेवेज भी करते हैं। और गैस्ट्रिक लेवाज करने के बाद अब प्रश्न होता है कि पेशेंट को क्या दे। पेशेंट को मुख्य रूप से इंजेस्ट करते हैं पॉइजनस, जैसे एक्टिवेटेड चारकोल हम दे देते हैं। एक्टिवेटेड चारकोल जो होता है वो जला हुआ कोयले का ही एक स्वरूप है। तो एक्टिवेटेड चारकोल हम उसे 20 से 40 ग्राम पर एमएल के हिसाब से देंगे। इसके साथ साथ बर्न टोस्ट, टोस्ट को बर्न किया हुआ या स्ट्रॉन्ग सी के साथ या मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ये तीनों चीज मिलाकर दो रेशियो वन रेशियो वन में देते हैं। हालाँकि ज़्यादातर यूज लोग जो होता है सिर्फ एक्टिवेटेड चारकोल ही करते हैं, लेकिन ये ध्यान रखने वाली बात है कि चारकोल कब फेलियर हो जाएगा, किसे एब्जॉर्ब नहीं कर सकता, मतलब कौन सी चीज चारकोल पे एब्जॉर्ब नहीं होगी, क्योंकि जीआईटी ट्रैक में जो poison है उसे चारकोल एब्जॉर्ब कर रहा है, तो यदि कौन सा चीज है जिसे चारकोल एब्जॉर्ब नहीं करेगा और वो जीआईटी ट्रैक से क्रॉस करके ब्लड तक पहुँच जाएगा और toxicity प्रोड्यूस करता रहेगा। तो ये हम देखेंगे चारकोल में चारकोल not absorb होता है ना, स्ट्रॉन्ग टी के वक्त में चारकोल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, स्ट्रॉन्ग एसिड के वक्त में चारकोल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, अल्कली के वक्त में या फिर मेटालिक साल्ट के वजह में या फिर अल्कोहल के टाइम समय में, हाइड्रोकार्बन्स के समय में और किसी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के वजह के समय में हम लोग उस वक्त चारकोल का इस्तेमाल जो है वो नहीं करते हैं।
अब बात करते हैं poisoning का। तो poisoning में हम आगे देखेंगे, यदि हमने चारकोल उसे दे दिया है तो चारकोल यदि फर्दर यदि कोई गैस्ट्रिक लेवाज के बाद भी फर्दर कुछ अमाउंट बच गया तो उससे चारकोल जो है वो एब्जॉर्ब कर लेगा। फिर उसके बाद हम पेशेंट के एयरवेज को देखेंगे कि पेशेंट का एयर वे कैसा है, आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन उसे देते रहेंगे। फिर उसके ब्लड प्रेशर को भी मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। यदि ब्लड प्रेशर लो है तो इन्फ्यूजन करेंगे फ्लूइड को, प्रेशर एजेंट देंगे या कार्डियक स्टिमुलेंट का इस्तेमाल करेंगे, या फिर डायूरेटिक देके या उसके ब्लड के पीएच को चेंज करके, यूरिन के पीएच को चेंज करके डायलिसिस के थ्रू भी poison का एलिमिनेशन कराएंगे बॉडी से। यहाँ पर हम बात करते हैं poison की, उसके बाद हम बात करेंगे intolerance के, लेकिन उसके पहले लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। तब तक हमारे आप चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you very much.